ओके, जय हिंद प्यारे दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आज की इस वीडियो में। और आज हम क्लास 11th का हमारा political science फेवरेट सब्जेक्ट यानी कि राजनीतिक विज्ञान, इसके मिड टर्म एग्जाम के सैंपल क्वेश्चन पेपर को इस वीडियो में हम बहुत अच्छे तरीके से सॉल्व करके समझने वाले हैं, जो कि political science का आपका 25 सितंबर 2023 को जो मिड टर्म का पेपर होगा इसके लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ पे हमने जो भी क्वेश्चन लिया है बच्चों वो मोस्ट इंपॉर्टेंट और सिलेक्टेड क्वेश्चन है, जिसके आपके मिड टर्म के पेपर में डिट्टो रिपीट होने के चांस हैं। बहुत से क्वेश्चन वही आते हैं जो हम आपको सैंपल क्वेश्चन पेपर में कराते हैं, ठीक है। तो वीडियो को पूरा एंड तक देखना हर एक क्वेश्चन के आंसर को समझने के लिए, ठीक है बच्चों। और ये जो पेपर है इसे मैं आपको हिंदी में तो सॉल्व करके समझाऊंगा ही, जो बच्चे इंग्लिश मीडियम के हैं उनके लिए भी आंसर यहाँ पे प्रोवाइड किया जाए, ठीक है। तो आइए शुरुआत करते हैं। देखिए आपका political science का पेपर तीन घंटे का रहेगा और अस्सी नंबर का आपका पेपर आएगा। और एक चीज याद रखिएगा इस बात को, आपका कोई सा भी सब्जेक्ट हो आपको उसके सामान्य निर्देश जरूर पढ़ने चाहिए, क्योंकि उसमें जो पैटर्न दिया जाता है वही उसी तरीके के क्वेश्चन आपके पेपर में आते हैं। जैसे political science में आपके टोटल जो है छह, यहाँ पे जो है पांच सेक्शन होंगे, जिसमें से सेक्शन ए रहेगा आपका, जिसमें एक से बारह तक टोटल आपके बारह एमसीक्यू आएंगे। सेक्शन बी रहेगा इसमें तेरह से अठारह, दो नंबर के आपके छह क्वेश्चन होंगे और एक में आपको चॉइस मिलेगी, ठीक है। सेक्शन सी रहेगा उन्नीस से तेईस, ये चार नंबर के पांच क्वेश्चन होंगे और एक में आपको चॉइस मिलेगी, ठीक है। फिर सेक्शन डी रहेगा हमारा, जिसमें पैसेज पर आधारित चार मार्क्स के एमसीक्यू होंगे, ठीक है। फिर कार्टून पर आधारित चार मार्क्स के एमसीक्यू होंगे और चार नंबर का आपका एक मैप रहेगा, ठीक है। सेक्शन ई बहुत बड़ा है क्योंकि इसमें हमारे छह नंबर के चार क्वेश्चन होंगे और चारों के चारों क्वेश्चन में आपको अथवा देखने को मिलेगा, ठीक है। तो हम क्या करेंगे बच्चों, आ, ये जो है ये हमारा बेसिकली देखिए आपके लिए हमने कहा था कि हम आपके लिए पांच sample paper हर एक वीडियो को लेके आएंगे। तो political science का एक sample paper तो हमने आपको पहले ही करा दिया था, ये हमारा sample paper नंबर टू है और उसका पार्ट वन, क्योंकि आज हम अपने सेक्शन ए और बी यानी कि एमसीक्यू और दो नंबर वाले जो क्वेश्चन है इसको समझेंगे, ठीक है। जो बच्चे इंग्लिश मीडियम के हैं वो अपने पेपर के पैटर्न को यहाँ से देख सकते हैं। बाकी पार्ट टू और थ्री जैसे ही बनेगा उसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है बच्चों। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा जो सेक्शन नंबर ए है मल्टीपल चॉइस वाला, वो यहाँ से स्टार्ट हो चुका है, जिसमें टोटल हमारे बारह एमसीक्यू आएंगे, ठीक है। आप टेंशन मत लीजिए, मैं क्या करूंगा कि पेपर वन के जो बारह एमसीक्यू हैं वो भी आपको इसमें दिखाने की कोशिश करूंगा ताकि आपकी और प्रैक्टिस हो जाए, ठीक है बच्चों। और देखिए एमसीक्यू क्वेश्चन है तो सिंपल सी बात है भाई कि आप इन क्वेश्चन का जो आंसर है अपने मन ही मन में दें, लाइव में या फिर कमेंट बॉक्स में दीजिए, ताकि आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी। और वीडियो के बाद में बताना बारह में से आपने कितने सही किए थे, ठीक है बच्चों।
चलिए क्वेश्चन नंबर हमारे यहाँ पे पहला आ जाता है, 11 दिसंबर 1946 को संविधान सभा का स्थायी अध्यक्ष किसे चुना गया था? ठीक है, आपके सामने ऑप्शन है सरदार पटेल को, बिल्कुल भी नहीं, पंडित जवाहरलाल नेहरू जी को, बिल्कुल भी नहीं, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को, जी हाँ डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को चुना गया। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए जवाहरलाल नेहरू जी का संबंध है किससे? उद्देश्य प्रस्ताव से। किससे है? उद्देश्य प्रस्ताव से। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी का संबंध किससे है? संविधान की जो प्रारूप समिति थी, ठीक है, ये उसके अध्यक्ष थे। ठीक है, तो ये आपको पता चल गया, दो एक्स्ट्रा बातें भी पता चल गई यहाँ पे, ठीक है ना। तो ऐसे मैं आपको थोड़ी और नॉलेज देने की कोशिश करूंगा ताकि आपको समझ में आ सके। When, uh, who was elected the permanent president of the Constituent Assembly on December 11, 1946, that is Doctor, Doctor Rajendra Prasad. ठीक है, सेकंड क्वेश्चन यहाँ पे आ जाता है बच्चों हमारा कि सामूहिकता का जो सिद्धांत है इसका संबंध किससे है? अर्थात यहाँ पे देखिए इस क्वेश्चन के बारे में दो नंबर में चार नंबर में आपका एक बड़ा क्वेश्चन भी बनेगा, उसे मैं आपको कल के वीडियो में समझाऊंगा, ठीक है ना। पहले ये समझो सामूहिकता का सिद्धांत किससे संबंधित है, ठीक है। क्या ये मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति से है, क्या राष्ट्रपति से? देखो राष्ट्रपति के बारे में तो वो था, क्या बोलते हैं, एकल संक्रमणीय मत वाली प्रणाली थी, तो ये तो हो नहीं सकता। रही बात प्रधानमंत्री की नियुक्ति की, तो इसे कौन नियुक्त करते हैं? इसे तो खुद जनता नियुक्त करती है, तो ये भी नहीं होगा। और रही बात राज्यपाल की नियुक्ति, तो राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है बच्चों? राष्ट्रपति करते हैं। कौन करते हैं? राष्ट्रपति करते हैं। तो बचता एक ही है कि मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति से संबंधित होता है यह सामूहिकता का सिद्धांत। अब भाई आप ये कहोगे क्यों होता है? क्योंकि इसमें जो राष्ट्रपति होता है वो अन्य जो न्यायाधीश होते हैं उनसे सलाह मशवरा करते हैं और लोगों से पूछते हैं कि मुख्य न्यायाधीश किसे बनाया जाए, इसीलिए इसको मुख्य, इसीलिए इसे सामूहिकता का सिद्धांत बोला जाता है। ठीक है, तो मैं आपको क्वेश्चन के पीछे का फैक्ट भी बताता चलूं। Then what is the principle of collectivity related to by appointing appointment of the chief justice. ठीक है, चलिए अब आता है हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टीन, थर्ड है, बड़े ध्यान से समझिएगा। भारत में हमें पता है कि संसदीय कार्यपालिका को अपनाया गया है, लेकिन ये जो संसदीय कार्यपालिका की जड़ें भारत में कब उभरी, कब ऐसा लगा कि भारत में संसदीय कार्यपालिका ही लागू की जाएगी जब संविधान बनेगा तब? तो ऐसा कब हुआ था? 1950 में जब संविधान लागू हो गया था। अरे भाई उससे पहले तो संविधान में लिखी, लिख दी गई थी, है ना, तो ये नहीं होगा। 1980 के दशक में यार संविधान तो बन के लागू भी हो चुका था उस तक, उस टाइम तक, है ना, ये भी हट जाएगा। उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत के आजाद होने के बाद में, नहीं, ये भी गलत है। राइट आंसर है बच्चों 1919 और 1935 में जो देखो 1935 में जो प्रांतीय चुनाव हुए थे और जो अधिनियम आया था एक उससे, और 1919 में संसदीय व्यवस्था की जड़ें भारत में उभरी थी, ठीक है। तो ऑप्शन बी हमारा निकल करके राइट आंसर आ जाएगा। कंप्लीट है बच्चों? देखिए कंप्लीट आपको मैं समझाऊंगा अच्छे से। When did the roots of parliamentary executive emerge in India from the parliament system in 1919 and 1935? ठीक है, अब देखिए क्वेश्चन नंबर फोर बहुत अच्छा है, इसमें आपको बहुत सारी चीजें एक साथ पता चलेंगी। राज्यसभा के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, ठीक है। पहला कथन क्या है कि राज्यसभा के सदस्यों का जो चुनाव होता है वो आम जनता नहीं करती है, बल्कि जो राज्य विधानसभा के निर्वाचित सदस्य होते हैं वो करते हैं। तो पहला हमारा राइट है। सेकंड है कि राज्यसभा को ऊपरी सदन बोला जाता है या फिर राज्यों की परिषद कहा जाता है, तो ये भी ठीक है। और थर्ड है कि राज्यसभा की जब संविधान बना था उसमें अधिकतम सदस्य संख्या 245 थी, वर्तमान में भी है, लेकिन वर्तमान में जो एक्चुअल सदस्य हैं वो 245 हैं, ये भी ठीक है। उसके बाद में है कि राज्यसभा का कार्यकाल पांच वर्षों का होता है, ये गलत है, क्योंकि राज्यसभा का कार्यकाल छह वर्षों का होता है, जिसमें से एक तिहाई सदस्यों का जो चुनाव है वो हर दो वर्ष में होता रहता है, ठीक है। मान लीजिए राज्यसभा में कुल आ, ये नब्बे सदस्य हैं, एग्जाम्पल के लिए, फॉर एग्जाम्पल नब्बे सदस्य हैं, तो इसमें से तीस जो सदस्य होंगे इनका चुनाव हर दो साल में होता रहेगा, ठीक है। ये एक तिहाई है बेसिकली हर दो साल में होता रहेगा। तो इसका अर्थ क्या हुआ कि हमारा जो फोर्थ पॉइंट है ये गलत, ठीक है। तो राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, जिसमें पहला दूसरा तीसरा सही हो, ये रहा, ठीक है। पहला दूसरा तीसरा ये हमारा राइट है। कंप्लीट है बच्चों। अब इंग्लिश में आप देख लेंगे तो जो राज्यसभा है इसके बारे में पहला ठीक है, दूसरा ठीक है, तीसरा ठीक है, चौथा गलत है। इट मीन्स ऑप्शन सी पहला दूसरा तीसरा ये राइट है। चलिए अब देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फाइव जो है बहुत ही अच्छा प्रश्न है, इसमें आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा, ठीक है। ये बेसिकली अभिकथन और कारण वाला क्वेश्चन है। इसे करते कैसे पहले ये समझो, जो बात आपके अभिकथन में कही गई है, ठीक है, अगर उसका कारण आपको कारण में दिखता है तो दोनों चीजें सही होंगी, व्याख्या होगी। अगर नहीं दिखता है तो दोनों कथन ठीक होंगे, व्याख्या नहीं होगी, या कुछ गलत होगा तो वो आ जाएगा, ठीक है। एग्जाम्पल के लिए जैसे हमारा जो ये अभिकथन है ये कहता है कि भारतीय संविधान के जो जनक हैं वो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर माने जाते हैं, ठीक है। तो पहला आपका एक नंबर का क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। संविधान का जनक किसे बोलते हैं? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को, ठीक है। तो संविधान के जनक डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने संवैधानिक उपचारों का जो अधिकार है, जो कि हमारे अनुच्छेद 32 में दिया गया है, इसको संविधान का हृदय और आत्मा की संज्ञा दी है। बिल्कुल ठीक है बात भाई।
कारण क्या है? कारण ये है कि इस अधिकार के तहत, किसके? संवैधानिक उपचारों के अधिकार के तहत यदि किसी भी नागरिक के मौलिक अधिकारों का उल्लंघन होता है तो वह सीधे उच्च न्यायालय या फिर सर्वोच्च न्यायालय में अर्जी दाखिल कर सकता है और इसके तहत न्यायालय कई तरीके के विशेष आदेश जारी करती है जिसे रिट कहा जाता है। ठीक है, तो यानी कि यहाँ पे जो हमारा अभिकथन है ये भी सही है और कारण भी सही है। अब देखो यहाँ पे आपको कुछ पांच से छह एमसीक्यू पता चलेंगे। सबसे पहला, संविधान का जनक किसे कहा गया है? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। ठीक है, किस अधिकार को डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने संविधान का हृदय और आत्मा की संज्ञा दी है? तो वो दी है संवैधानिक उपचारों के अधिकार को। ठीक है, मौलिक अधिकारों की रक्षा के लिए कौन-कौन आदेश जारी कर सकता है? तो उच्च न्यायालय और सर्वोच्च न्यायालय। ठीक है, और उसके बाद वो जो विशेष आदेश जारी करते हैं उसको क्या बोलते हैं? उसको रिट बोला जाता है। ठीक है, तो सब कुछ आपको एक तरह एकदम अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अब यहाँ पे बात करें अगर हम इसके आंसर की, तो भाई देखो सिंपल सा आंसर क्या हो जाएगा कि हमारा अभिकथन ए भी सही है, कारण दोनों सत्य हैं और कारण हमारे अभिकथन ए की सही व्याख्या करता है। ठीक है बच्चों, समझ गए। अब इसी तरीके से इंग्लिश में आ जाएगा, एसेशन ठीक है, रीजन भी ठीक है और यहाँ पे इसकी करेक्ट एक्सप्लेनेशन भी है, यानी कि ऑप्शन ए हमारा राइट हो जाएगा। ठीक है, चलिए अब यहाँ पे आ जाता है बच्चों क्वेश्चन नंबर सिक्स। बहुत ही अच्छा प्रश्न है, शोषण के विरुद्ध अधिकार, जो कि हमारे अनुच्छेद, अभी मैं आपको बताऊंगा कौन सा, नहीं तो आपको आंसर का पता चल जाएगा। ठीक है, देखिए शोषण के विरुद्ध अधिकार में खदानों में, कारखानों में या फिर जो बड़े-बड़े खतरनाक काम होते हैं, यहाँ पे बच्चों की मनाही की गई है, यानी कि बाल श्रम को अवैध किया गया है। तो ये किस अनुच्छेद के अंतर्गत है? ठीक है, क्या ये अनुच्छेद 24 में है, 23 में है, 27 या फिर 29 में? तो देखो शोषण के विरुद्ध का अधिकार अनुच्छेद 23 और 24 में दिया गया है। ठीक है, और रही बात खदान, कारखाने, खतरनाक काम में बच्चों की मनाही की, तो ये किस अनुच्छेद में बच्चों? ये है अनुच्छेद नंबर 24 में। ठीक है, बाल श्रम जो अवैध है वो अनुच्छेद हमारे 24 में है, तो ऑप्शन ए हमारा यहाँ पे राइट हो जाएगा। ठीक है बच्चों, इंग्लिश में आ जाएगा कि in which article of the right against exploitation children are prohibited from working in mines, factories and any hazard work. It in it is in article article 24। ठीक है, क्वेश्चन नंबर आता है हमारा सेवन, जिसमें हमसे पूछा गया है जो एक संविधान होता है वो कठोर होता है, तो इससे आप क्या समझते हैं? पहले देखिए संविधान क्या होता है। संविधान जो है वो किसी भी देश के संचालन के लिए।
उस देश के लिए जो नियम कायदे कानून चाहिए, जिस जिससे उसका देश चलता है, उसमें वो सभी कुछ दिया होता है। देश के संचालन के नियम, कायदे, कानून, नागरिकों के अधिकार, सब कुछ इसमें लिखे होते हैं, उसे संविधान बोलते हैं। तो संविधान में कठोर संविधान क्या होता है? क्या ऐसा संविधान जिसमें आसानी से संशोधन हो सके, ऐसा संविधान जिसमें सरलता पूर्वक संशोधन ना हो सके? हाँ बिल्कुल ठीक है, ऐसा संविधान जिसमें सरलता से संशोधन ना हो सके उसको कठोर बोलते हैं। और जब बात आएगी लचीले संविधान की, तब जिसमें आसानी से हो जाए। वेल सेवन का हमारा ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। ठीक है बच्चों, अब यहाँ पे अगला जाता है कि what do you understand by rigged constitution, it is which can not be easily modified. ठीक है, आपने देखा होगा कि संविधान में संशोधन करने के लिए तीन तरीके अपनाए जाते हैं, तीन प्रकार का बहुमत चाहिए होता है। ठीक है, उसके बाद में देखिए क्वेश्चन नंबर एट है, अमेरिका में कौन सी शासन प्रणाली अपनाई गई है? तो पहले थोड़ा ध्यान से समझिए। अमेरिका में आप सभी को पता है कि वहां पर सबसे मेन जो व्यक्ति है वो राष्ट्रपति होते हैं। फिर चाहे अमेरिका की सरकार की बात आ जाए, फिर चाहे उस पूरी कंट्री की बात आ जाए, औपचारिक जो प्रधान होता है उसकी बात आ जाए। ठीक है, तो क्या ये संसद में होता है? संसदात्मक व्यवस्था में नहीं होता है। मिश्रित में होता है? नहीं होता है। साम्यवादी नहीं होता है। किसमें होता है? अध्यक्षात्मक में। क्यों भाई? क्योंकि इसी व्यवस्था के तहत जो आ, किसी भी देश का जो सबसे सरकार का प्रमुख व्यक्ति होगा, देश का औपचारिक व्यक्ति होगा, वो सिर्फ और सिर्फ राष्ट्रपति होगा। ठीक है, और राष्ट्रपति को एक और विशेष अधिकार होता है कि इस प्रणाली का जो राष्ट्रपति है उसको विधायिका में जवाब देने का कोई कोई भी उसका मैटर नहीं है, यानी कि वो विधायिका के प्रति जवाबदेह नहीं होता है। ठीक है, तो समझ में आ गया अच्छे तरीके से कौन सा है, ऑप्शन डी वाला। आगे आ जाइए कि what system of government are are there in America, it is presidential. आगे आ जाता है क्वेश्चन नंबर नाइन। देखिए इसको बड़े ध्यान से आपको समझाऊंगा, बहुत से बच्चों के दिमाग में डाउट रह जाता है। आपको पहचान करनी है कि उम्मीदवार उसी समुदाय का होगा जिसके लिए सीट आरक्षित है, लेकिन वोट सभी लोग डालेंगे। एग्जाम्पल मान लीजिए ये एक गांव है, ठीक है, इस एक गांव में ये ए से लेके जेड तक के टोटल समुदाय रहते हैं, लेकिन जो सीट है बच्चों वो आरक्षित की गई है इस मान लेते हैं एन समुदाय के लिए, ठीक है ना। तो जो प्रतिनिधि होगा यानी कि जो उम्मीदवार चुनाव लड़ेगा वो तो केवल एन समुदाय का होगा, लेकिन जब वोटिंग की बात होगी तो वोट ए से जेड तक के सभी लोग डालेंगे और इसको बोलते हैं आरक्षित चुनाव क्षेत्र। ठीक है, आरक्षित चुनाव क्षेत्र। वहीं पृथक निर्वाचन की मंडल मंडल की बात आती है तो जैसे एन के लिए सीट आरक्षित थी ना जो एरिया था, तो केवल एन वर्ग के जो लोग हैं वही वोट डालेंगे, इसको पृथक निर्वाचन मंडल बोलते हैं। तो इसका सी राइट है। ठीक है, identify the candidate will belong to same community for which the seat is uh, reserved, but everyone will cast their vote, that is called uh, reversed constituency.
चलिए क्वेश्चन नंबर हमारा टेन है, संविधान का एक मूल ढांचा है और संसद सहित कोई भी इस मूल ढांचे में छेड़छाड़ नहीं कर सकती है। ये फैसला किसका है? क्या ये न्यायपालिका का है, लोकसभा का है, विधायिका का है, कार्यपालिका? तो देखिए जब संसद की बात आ गई है तो यानी कि विधायिका हट गई, ठीक है, कोई मूल ढांचे में बात कुछ नहीं कर सकता तो कार्यपालिका तो संशोधन करती नहीं है। लोकसभा पूरी की पूरी हट गई, यानी कि ये फैसला है न्यायपालिका का। और न्यायपालिका में भी जो हमारी सुप्रीम कोर्ट है ये उसका फैसला। और कब लिया गया था ये फैसला? ये फैसला केशवानंद जो भारती मामला हुआ था उसमें लिया गया था, ठीक है बच्चों। इंग्लिश में the constitution has a basic structure and no one including the parliament can tamper with the basic structure whose decision is it, that is of the judiciary. Okay, question number 11। अभी जैसा कि मैंने आपको बता ही दिया था ऊपर कि राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? राज, राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है, लेकिन किसकी सलाह से? जो हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट होती है, केंद्रीय सरकार होती है, उसकी सलाह से, ठीक है। By whom is governor appointed? By the chief president, by president. सबसे आखिरी क्वेश्चन है। अब इसमें देखिए आपका एक दो नंबर का क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा या फिर चार का भी कह सकते हैं। कैसे? क्वेश्चन हमारे सामने ये है कि हमें ना एक प्रणाली दी गई है सबसे अधिक मत से जीत की प्रणाली, तो हमें बताना है इसमें से कौन सी विशेषता नहीं है। तो पहला पॉइंट क्या है, ये प्रणाली बहुत ही सरल है ऐसे मतदाताओं के लिए जिन्हें राजनीति का या फिर चुनाव का ज्यादा ज्ञान नहीं है, वो चाहते हैं कि ये चुनाव लड़े और हम इसको वोट देंगे, ये जीत जाएगा, बस उनके लिए बहुत आसान है, ठीक है। उसके बाद इस प्रणाली के तहत जब चुनाव होते हैं तो उस समय जो वोटर होते हैं उनके पास भी एक स्पष्ट विकल्प होता है। जैसे आपने ईवीएम मशीन जो है ना देखी होगी, उसमें एक तरफ चुनाव चिन्ह होते हैं, एक तरफ उसका नाम होता है उम्मीदवार का, तो ऐसे ही बस हमें बटन क्लिक करनी होती है और हमारा वोट जो है वो पड़ जाता है। तो हमारे पास स्पष्ट विकल्प होता है, ठीक है। इसमें जो प्रतिनिधि होता है, चाहे वो प्रधानमंत्री या फिर मुख्यमंत्री, वो जनता के प्रति जवाबदेह होते हैं, ठीक है। और एक निर्वाचन क्षेत्र से कई प्रतिनिधि चुने जा सकते हैं, ये गलत है भाई। क्यों भाई? क्योंकि देखिए एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए यूपी है, यूपी को हमने टोटल पांच जो इलेक्शन जोन है इसमें पच्चीस इलेक्शन जोन में डिवाइड किया, तो हर एक इलेक्शन जोन से केवल एक ही प्रतिनिधि चुना जाएगा, यानी कि हमारा ऑप्शन जो डी वाला है ये गलत हो जाएगा। अगर हम इसी को बोल देंगे कि एक चुना जाएगा तो चार नंबर का या दो नंबर का आपका क्वेश्चन भी कंप्लीट हो गया है ना। तो इस तरह से हमारा जो सेक्शन नंबर ए था, ठीक है, section number A multiple choice question वाला, इसको हमने यहाँ पे बहुत ही अच्छे तरीके से कंप्लीट कर लिया। अब आप सभी ने क्या करना है, कमेंट बॉक्स में मुझे बताना है कि आपने 12 में से कितने एमसीक्यू क्वेश्चन का आंसर राइट दिया था, ठीक है। आगे बढ़े तो अब यहाँ पे चलते हैं अगले सेक्शन की तरफ, जो कि है सेक्शन नंबर बी, ठीक है। सेक्शन नंबर बी में कैसे क्वेश्चन है हमारे, short answer type, very short answer type questions के बारे में। आइए देखते हैं कौन कौन से हैं।
देखिए, पहला क्वेश्चन हमारे सामने क्या है? हमारे सामने पहला क्वेश्चन ये है दो नंबर का कि भारतीय संविधान में ब्रिटिश संविधान से लिए गए किन्हीं चार प्रावधानों को लिखे। अर्थात हम सभी को पता है भारतीय संविधान में तकरीबन कुछ सात से आठ देशों के संविधान से कुछ कुछ प्रावधान लिए गए हैं। तो ऐसे में एक और संविधान है ब्रिटिश संविधान, उससे भारत के संविधान में जो प्रावधान लिए गए हैं वो उनमें से कोई चार बताने हैं, ठीक है। यानी कि वन एंड हाफ मार्क्स है आपके हर एक प्रावधान का, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख लेंगे बच्चों कि ब्रिटिश के संविधान से भारत के संविधान में जो प्रावधान लिए गए हैं उसमें सबसे पहला है भारत की चुनावी प्रणाली, और कौन सी है? सर्वाधिक मत के आधार पर चुनाव में जीत का फैसला। दूसरा है कानून निर्माण की विधि, यानी कि जो विधेयक बनाया जाता है तीन से चार जिसके चरण होते हैं, वो भी कहां से लिया गया है? ब्रिटिश संविधान से। भारत की जो सरकार है इसका स्वरूप संसदीय रहेगा, ये भी लिया गया यहीं से। साथ ही साथ कानून के आधार पर देश में शासन किया जाएगा, इसका विचार भी यहीं से लिया गया है। उसके बाद में विधायिका का जो अध्यक्ष होता है, विधायिका के अध्यक्ष का जो पद होता है, उसकी जो भूमिका होती है, ये भी कहां से लिया गया है? ब्रिटिश के संविधान से, ठीक है। तो ये कुछ चार वो पॉइंट है, चार प्रावधान है जो कि ब्रिटिश के संविधान से लिए गए, ठीक है बच्चों। अब इसी में सेकंड क्वेश्चन हमारा ये है कि भारतीय संविधान की आलोचना के कोई दो बिंदु लिखिए। देखिए, हमारे संविधान के पचास नहीं, सौ नहीं, सैकड़ों विशेषताएं हैं, लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जो इसकी आलोचना भी करते हैं और आलोचना इसकी विशेषता में छिपी हुई है। आइए आपको समझाते हैं कैसे। देखिए, हम सभी को पता है हमारे भारतीय संविधान की विशेषता क्या है कि हमारा भारत का संविधान बहुत ही लंबा और बहुत ही विस्तृत संविधान है, जिसमें वर्तमान में लगभग 470 अनुच्छेद, 12 अनुसूचियां और 25 भाग है। तो आलोचकों का मानना यह है कि इतने बड़े संविधान को एक आम व्यक्ति के लिए समझना या फिर पढ़े लिखे व्यक्ति के लिए भी समझना बहुत मुश्किल होता है, ठीक है। दूसरी बात ये आलोचक ये कहते हैं कि इस संविधान में बहुत सारे ऐसे प्रावधान हैं जो कि वेस्टर्न कंट्रीज, पश्चिमी देशों से लिए गए हैं, तो ये भारतीय संविधान के लिए सही नहीं है, ठीक है। तीसरा यहाँ पे पॉइंट आता है कि जब संविधान का निर्माण किया गया था, जो संविधान सभा बनी थी जिसमें तीन सौ नवासी सदस्य टोटल हुए थे और भारत पाकिस्तान के विभाजन के बाद टोटल दो सौ निन्यानवे सदस्य रह गए थे, तो ये संविधान सभा में सभी समूह का उचित प्रतिनिधित्व नहीं करते थे, क्योंकि महिलाओं में कुछ ही बीस पच्चीस महिलाओं को ही यहाँ पे लिया गया था, ठीक है ना, और अनुसूचित जाति और जनजाति के मात्र 28 सदस्य यहाँ पे लिए गए थे, तो ये दर्शाते हैं कि भाई ये चीज तो गलत थी, ठीक है ना। तो आलोचकों का मानना ये है, हालांकि यही इसकी विशेषताएं भी हैं, ठीक है ना बच्चों।
तो आपका क्वेश्चन नंबर जो थर्टीन है आई होप आपको समझ में आ चुका होगा अच्छे तरीके से, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे, अब हम अपने इंग्लिश मीडियम में इस क्वेश्चन को देखेंगे। ओके, ये रहा, देखिए, write any four provisions taken from the British constitution in the Indian constitution. तो कौन कौन से हैं आपके सामने देख सकते हैं, ये पॉइंट आ गए हैं, आप इसको पढ़ सकते हैं। इंग्लिश में आएगा अगला question, write any two points of criticism of Indian constitution. तो क्या क्या क्रिटिसिज्म होता है उसके साथ में ये तीन पॉइंट आपको देखने को मिल जाएंगे। अगला क्वेश्चन आ जाता है बच्चों, क्वेश्चन नंबर हमारा फोर्टीन है, दो नंबर का। क्वेश्चन में पूछा गया है विधायिका यानी कि जो संसद होती है ये कार्यपालिका पर नियंत्रण रखती है, कई तरीकों से रखती है। उसमें एक तरीका है अविश्वास प्रस्ताव, जो कि विधायिका का एक बहुत बड़ा मजबूत हथियार है। बताइए कैसे? तो देखो भाई, अविश्वास प्रस्ताव को हम निंदा प्रस्ताव बोलते हैं, ठीक है, यानी दोनों दोनों का मतलब एक ही है। बेसिकली जब विधायिका को यानी कि संसद को ऐसा लगता है कि सरकार की जो नीति है, कोई भी नीति, वो पूरी की पूरी नीति या फिर थोड़ी सी भी नीति अगर दोषपूर्ण है, उसमें कोई कमी है, वो कुछ भ्रष्टाचार कर रहे हैं, ठीक है, तो असंतुष्टता यानी कि ये असंतुष्ट होना संसद का सबसे बड़ा हथियार है, अविश्वास प्रस्ताव। लेकिन ये ऐसे ही संसद में नहीं लाया जा सकता, ये तभी संभव है जब संसद को दल का और सहयोगी दल का पूर्ण बहुमत मिले जिसके आधार पे सरकार बनाई गई है। अगर होता है तभी कार्यपालिका की उत्तरदायित्व को सुनिश्चित किया जा सकता है, ठीक है। तो ये है अविश्वास प्रस्ताव। क्वेश्चन फोर्टीन कंप्लीट। इंग्लिश में non confidence motion is a powerful weapon to control the legislative legislative executive describe. तो किस तरीके से है आप इसे पढ़ सकते हैं। अगला आ जाता है बच्चों क्वेश्चन नंबर हमारा फिफ्टीन, और ये जो प्रश्न है ये आपका हो सकता है कि चार नंबर में भी आ जाए, क्योंकि इसमें लिखने को तो कई सैकड़ों आप लाइनें लिख सकते हैं, ठीक है ना, लेकिन इलेवंथ के स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग हम बात करेंगे। तो क्वेश्चन फिफ्टीन कहता है कि हमें भारतीय संविधान में मौलिक अधिकार जो हमारे लिए गए हैं इसकी हमें आवश्यकता क्यों पड़ी, ठीक है। हमारे संविधान में पहले सात थे लेकिन अब छह मौलिक अधिकार हैं, तो हमें इन मौलिक अधिकारों की आवश्यकता ही क्यों पड़ी संविधान में लेने के लिए, ठीक है। तो पहला पॉइंट तो ये है कि जो संविधान निर्माता थे इन्हें पता था कि अंग्रेजों ने पिछले 180 से 200 सालों तक जो भारत पे राज किया है, ठीक है, उसकी जो छाप छोड़ी है, उसकी उससे पूरी तरीके से उभरने के लिए और हर एक व्यक्ति जो अंग्रेजों से पीड़ित हो चुका था वो स्वतंत्रता पूर्वक जीवन अपना जी सके, अपना विकास कर सके, इसके लिए हमें आवश्यकता पड़ी, ठीक है। मौलिक अधिकार जो है वो व्यक्ति के मूल विकास के लिए, व्यक्ति के पूरे के पूरे जीवन के विकास के लिए बहुत ही ज्यादा आवश्यक माने जाते हैं, इसीलिए लिए गए थे। मौलिक अधिकार समाज में देखिए, हम सभी को पता है कि भारत में ना कश्मीर से लेके कन्याकुमारी तक, गुजरात से लेके, ठीक है, अरुणाचल प्रदेश तक, कई धर्मों को मानने वाले, कई जातियों के, कई संस्कृति को, भाषाओं को, लिपियों को मानने, लिखने, बोलने वाले लोग रहते हैं। तो इन सभी में समानता लाने के लिए पूरे देश में स्वतंत्रता बना रहे, बंधुत्व का बन, जो विचार है वो बना रहे, आर्थिक और सामाजिक स्थिति बनी रहे, लोगों का विकास अच्छे से होता रहे, एक साथ मिलकर विकास हो, इसीलिए हमें मौलिक अधिकार की आवश्यकता पड़ी थी। ठीक है बच्चों, तो अच्छे तरीके से आपको समझ में आ गया ना कि हमें मौलिक अधिकारों की आवश्यकता क्यों पड़ी थी। ठीक है, अब इसको इंग्लिश में देखेंगे कि why do we need fundamental rights in the Indian constitution, तो क्यों है उसके बारे में आप यहाँ से पढ़ सकते हैं। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 16 आ जाता है हमारा, बहुत ही अच्छा प्रश्न है, दो नंबर का क्वेश्चन ये है कि सर्वोच्च न्यायालय का क्षेत्राधिकार के तहत मौलिक क्षेत्राधिकार का वर्णन कीजिए। देखिए हमें पता है सर्वोच्च न्यायालय के पास में तीन होते हैं क्षेत्राधिकार, जिसमें से सबसे पहला मौलिक क्षेत्राधिकार है, तो यही हमें बताना है। तो देखिए क्या होता है, बेसिकली इस मौलिक क्षेत्राधिकार के तहत कुछ मुकदमों की सुनवाई जो है वो सीधे सर्वोच्च न्यायालय अपने पास कर सकता है। ऐसे मुकदमों की सुनवाई के लिए कभी भी नीचे की जो अदालतें होती हैं उसमें सुनवाई जरूरी नहीं होती है। खास करके केंद्र और राज्य व्यवस्था के मामले में जो मुकदमे होते हैं उनकी सुनवाई सर्वोच्च न्यायालय स्वयं करता है। ठीक है, और एक सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि अगर संसद के द्वारा कोई कानून बनाया जाता है, ठीक है, वो संविधान के तहत नहीं है, संविधान के में जो बातें कही उसके अकॉर्डिंग नहीं है, तो ये केंद्र राज्य सरकार की जो शक्तियां हैं और जो कानून वगैरह बनाए जाते हैं उसके संविधान के अनुसार व्याख्या भी करता है। इसीलिए देश के संघीय मामलों में ये अंपायर और निर्णायक की भूमिका भी निभाता है। कौन? सर्वोच्च न्यायालय। ठीक है, तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर 16 हो गया। आई होप आप समझ गए होंगे। अब इसको इंग्लिश में देख लीजिए कि describe the original jurisdiction under the jurisdiction of the Supreme Court. तो क्या है, फंडामेंटल जुडिक्शन भी से हम बोल सकते हैं उसके बाद। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 17 आपको मैंने जब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करवाए थे तो बहुत अच्छे से बताया था क्या है, राष्ट्रपति के संबंध में पॉकेट वीटो से आप क्या समझते हैं बताइए। ठीक है, तो देखिए होता क्या है, जब भी कोई विधेयक, ठीक है, यानी कि जब भी संसद को विधेयक को पूरी तरीके से लागू करवाना होता है तो वो कहाँ जाता है साइन होने के लिए, राष्ट्रपति के पास। तो जब राष्ट्रपति किसी विधेयक पर अनुमति नहीं देता है और संविधान तीन के तहत पुनर्विचार के लिए भी नहीं लौटाता है, तब ऐसी स्थिति में राष्ट्रपति पॉकेट वीटो का उपयोग करता है, जिसके तहत वह किसी भी विधेयक को लंबे समय तक अपने पास रख सकता है। इसको पॉकेट वीटो कहा जा सकता है। लेकिन इस मामले में धन विधेयक इंक्लूड इंक्लूड नहीं होता। ठीक है, धन विधेयक के अलावा राष्ट्रपति के पास में कोई भी आ, कोई भी विधेयक आए वो उसे अपने पास लंबे समय तक रख सकता है, जब तक चाहे तब तक, इसी को पॉकेट वीटो बोला जा सकता है। ठीक है, उसके बाद इंग्लिश में what do you understand by pocket veto in the relation to the president, that is the answer. Okay, अब क्वेश्चन, अ, जो हमारा 18 है इसको थोड़ा समझिए। बेसिकली देखिए, जब भी विधेयक या फिर कानून बनाना होता है तो हमारी जो संसद होती है ये कई समितियां बनाती है, ठीक है। जैसे अगर कोई बजट पारित करना है तो वो कई प्रकार की वित्तीय समितियां बनाती है। तो हमें बताना है संसद के द्वारा बनाई जाने वाली किन्हीं दो वित्तीय समितियों का वर्णन करना है। तो आइए देखते हैं। इसमें देखिए कुछ समितियां हैं जिसके नाम मैंने यहाँ पे लिए हैं। सबसे पहला नाम है लोक लेखा समिति। ये क्या होती है? यह समिति संसद के द्वारा इसलिए बनाई जाती है ताकि भारत सरकार के विभिन्न विभागों का खर्चा नियम के अनुसार हो रहा है या हुआ है या नहीं हुआ है, इसकी जानकारी के लिए इसको बनाया जाता है। ये बनती है, इसका काम होता है। दूसरा है प्राकलन समिति। ये ऐसी समिति होती है जो उन तरीकों का पता लगाती है जिससे कि खर्चे को और कम किया जा सके, ठीक है। तीसरी समिति है लोक उपक्रम समिति। यह समिति सरकारी जो उद्योग होते हैं, गवर्नमेंट जो भी उद्योग होते हैं, उनके रिपोर्टों की जांच करती है और देखती है कि वो अच्छे से चल रहे हैं या नहीं चल रहे हैं, वो कैसे अपना खर्चा कर रहे हैं, कितना खर्चा कर रहे हैं, लॉस वगैरह जो गवर्नमेंट उद्योग होते हैं उसके लिए ये काम करती है, ठीक है। तो ये पॉइंट था संसदीय समितियों के बारे में, जो कि वित्तीय समितियों की यहाँ पे बात है। फिर यहाँ पे इंग्लिश में आ जाएगा describe any two financial committees formed by parliament, तो ये पॉइंट आपके आ जाते हैं, ठीक है बच्चों। तो इस तरह से आपका ये पॉइंट, ये जो सेक्शन था हमारा, एक सेकेंड आपको दिखाऊं, ये रहा सेक्शन नंबर भी दो नंबर के छह क्वेश्चन, जिसमें एक में चॉइस मिली, पहले में चॉइस मिल गई थी। I hope आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे और आपको मैंने समझा भी दिया अच्छे तरीके से। अब यहाँ पे देखिए जो हमारी अगली वीडियो होगी, मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार। जो हमारी अगली वीडियो होगी उसमें हम सेक्शन सी को समझेंगे, जिसमें चार नंबर के पांच क्वेश्चन होंगे, ठीक है। फिर सेक्शन डी को समझेंगे, जिसमें चार मार्क्स के एमसीक्यू रहेंगे पैसेज पर आधारित, चार मार्क्स के एमसीक्यू रहेंगे कार्टून पर आधारित, और चार मार्क्स का जो है वो हमारा मैप रहेगा। इसको हम पार्ट टू की वीडियो में समझेंगे। पार्ट टू का लिंक आपको आई बटन में या फिर वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगा, ठीक है बच्चों। तो ये हुआ आज का हमारा यहाँ पे वीडियो खत्म, और I hope आप सभी को आज की ये वीडियो अच्छी लगी होगी। और ये था हमारा पेपर नंबर टू का पार्ट नंबर वन, ठीक है। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो के नीचे एक प्यारा सा कमेंट करके जरूर जाइएगा आपको वीडियो कैसी लगी, और कमेंट बॉक्स में बताना वीडियो कैसी लगी। साथ ही वीडियो को लाइक करना, क्योंकि भाई आपका एक लाइक मैं बहुत मोटिवेशन देता है कि बच्चों ने वीडियो को लाइक किया तो बच्चों को पसंद आई है, तो और अच्छे से बनाओ और अच्छे से समझाने की कोशिश करो, ठीक है ना। तो वीडियो को लाइक करो, कमेंट करो और अपने दोस्तों के साथ में शेयर करो। सबसे इंपॉर्टेंट, चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें, क्योंकि इंपॉर्टेंट वीडियोस अभी आपके लिए और आएंगे, ठीक है। चलिए मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।